नमस्कार साथियों आप सबका पुनह स्वागत है श्रद्धा एस्ट्रो जोतिश में आजम लोग डिसकस करने वाले हैं श्रीमत भगवत गीता अध्याय एक श्लोक उन्निस आप लोगों के सईयोग के लिए पुनह पुनह हरदय से आप लोगों का धन्यवाद अभिनंदन ये जो हमने प्रयास शुरू किया है अपने गुरुओं की मदद से अपने आदर्नी सिक्षा विदों की मदद से और इसके जो रिवीव मिले हमें उसके लिए बहुत-बहुत आप सब का धन्यवाद मैं इसना ही बताना चाहता हूँ कि मैं मेरा ग्यान नहीं है वो तो सब हमारे गुरुओं का पुरुवजों का उन्हीं की करपा से मैं आपको थोड़ा सा बताने में सक्षम हुआ हूँ और भगवत गीता जैसे अपने आप में ही बोलती है कि अगर हमें वो तत्व ग्यान हो जाता है तो पिर जितना ग्यान हमने वेद, पुरान, उपनिशद, ग्रंतों से लिया है वो ग्यान उस तत्व ग्यान के सामने कुछ बूंद भी नहीं होता है कुछ बूंद मतलब एक महान, महासागर का जल और उसकी एक बूंद हमने निकाल दी तो बोल रहे हैं सारा वेद, पुरान, उपनिशद, पढ़ने के बाद जो आपने हासिल किया वो एक बूंद है लेकिन इसका हर्त ये नहीं है कि हम हाथ पे हाथ रखे बैठे रहें और वो अपने को महासागर कम मिलेगा इसे का इंतिजार करें क्योंकि कोई और अपने पास कोई ऐसा तरीका नहीं है तो यहां एक बात समन में आते कि फिर करें क्या जो है भगवान ने जो दिया है रास्ता उसी को अपनाया जाए भगवद गीता उस तत्वग्यान के बाद बोलते हैं कुछ बूंद भी नहीं रह जाती है लेकिन वो तत्वग्यान कहां से आएगा वो इसी को बार बार इसकी पुनरावर्ती करने से आएगा इसी को पढ़ते रहें पढ़ते रहें पढ़ते रहें अभी हम किस contest में इसको बोल रहे हैं कि भई सारा वेद पुरान जो अपने को दे रहा है उसकी हमने मान लिया कुछ कीमत है उसका है लेकिन उससे जो उत्पन होने वाला है उसकी कीमत तो हाई नहीं वो तो देता ही रहेगा countless वो तो महासागर है अनन्त महासागर है तो अनन्त ज्यान की जो कामना करता है वो ये चिन्ता मनी अपने पास रखे जीवन छोटा है अब सारे वेद पुरान उपनिशद शायद कोई एक जन में ना पढ़ सके तो गीता को ही धारन कर ले बार बार हम यहीं बोल रहे हैं गीता को पढ़ ले या गीता को धारन कर ले गीता को धारन कर ले किसी ऐसी भाषा में पढ़ा है जो उसकी समझ में नहीं आता है उससे अच्छा है वो अपनी भाषा में उसको ट्रांसलेट करके समझ कर पढ़े इसलिए धारन करना बोल रहे ठीक है सत्यमेव जयते यह हमारे जो यह कह सकते हैं आत्मा है हमारे सम्मिधान की लेकिन अगर किसी को उसका अर्थी समझ में नहीं आ रहा है वो संस्कृत का वाक्य बहुत सुंदर वाक्य अब उसको समझ में नहीं आ रहा है क्या यह सत्यमेव जयते क्या है तो उसके लिए सं असकर शब्द उसको कुछ देने वाला भी नहीं है, कि खाली सत्य मेव जयते से हो जाएगा, उसको बताना पड़ेगा, ये क्या है सत्य मेव जयते, तब उसका सही हित होगा, तो देखें कितनी बड़ी बात यहां लिखी है, उस भयानक शब्द ने, मतलब इससे पहले वाले शलोक में, जब सभी पांडवों ने उद्गोश किया, अपने अपने नाद संख बजाए, तो उस भयानक शब्द ने आकाश और प्रत्वी को गुंजाय मान कर दिया, तो यह जो इस प्रकार के आईडियम या मुहावरे इस्तमाल किये जाते हैं, वो यह बात समझने वाली है कि जो पापी विक्ति होता है, जिसने जीवन में पाप किये, उसको कोई नहीं मारता है, उसका अपना पापी उसको मारता है, वो हर चीज से भय करने लग जाता है, प पृत्वी में कंपाई मान होने लग जाती है, वो उसने पाप किया है, तो पृत्वी तो कहां हिलने वाली है, लेकिन वो ऐसा, उसको प्रतीत हो रहा है, आकाष ऐसा लगता है, जैसे अभी उसको आकाष निगल जाएगा, आकाष की विषालता उसको प्रसंद नहीं कर रý है क्योंकि उसने अधर्म का सहरा लिया है तो जो कौरों के मन में अभी युद्ध शुरू भी नहीं हुआ है उससे पहले ही इतना भैया रहा है और वो भी किसे ने बार छोड़ा है ऐसा नहीं है उनके मन में आकाश पृत्वी तक से भैयुत पन्न हो रहा है अधर शंक बजाय लेकिन उनको लग रहा है यह तो गुंजाय मान पूरी पृत्वी काप उठी और यही अगर कोई जिसके मन में जरा भी लेश मात्र भी पाप नहीं है कोई ऐसा चल नहीं है इश्शा द्वेश नहीं है वो इस प्रकार के नाद से परिशान होने वाला नहीं है तो यही कह सकत है धर्ती काप उठी है उन पापा क्रांताओं के कारण हमें डराने वाली नहीं है धर्ती यह 19 वेश लोक का अर्थ है जो अपने को समझना है यह कि यह जो आईडियम फ्रेजिस वर्ज इस्तमाल किये जा रहे है और ऐसा होता भी है पापी विक्ती को लौकिक चीजों से ही भय उत्पन्न होने लग जाता है कि यार यह भी गिर जाएगा मेरे उपर ऐसा हो जाएगा तो भय नहीं भय मुक्त होने के लिए हम भगवत गीता का बार बार उसका अध्यन कर रहे हैं मतलब इसको धारण करने की बात कर रहे हैं अब लाइटनिंग हो रही है कहीं आकाश मे कोई उसके इश्वरी तत्व को समझना चाहरा है कि कैसे ही वो इश्वर इस रूप में कैसे आ गया वो बिजली चमक रही है इश्वरी उस रूप में है वो और कई अपना डरा सहमा कहीं एक कोने में बैठा है कि अभी इश्वर मेरो पर यह बिजली गिरा देगा ऐसे जीव वही तुझे हाँ वो ठीक है आपको एक दृष्टी दी जाती है कि ये बस तुको समझ ले आप कि ये इससे हमें इतना धेना चाहिए इतना सावधान रहना चाहिए लेकिन डरने का अर्थ नहीं है उससे अगर आपके सामने कभी युद्ध की स्थिति भी आती है अब आप अच्छे युद्धा एक अच्छे फौजी को डर सबको लगता है लेकिन जिसके मन में जरा भी लेश मातर भी पाप का बहनी है वो उन सीमाओं से बहुत आगे चला जाता है सेना में युद्ध में कोई उसको अतरिक्त नहीं सिखाता है कि आपको ही परमवीर चक्र मिलने व वफादारी है अपने वचनों के लिए अपने कर्म के लिए उस पर अडिग रहना है उसका अगर हार्स हो जाएगा तो फिर हम भी कौरवी बन जाएंगे ठीक है वो दृष्टी मतलब यही है कि वो कौरव पांडव वास्तों में एक ही है अभी आपके थोड़े से वहवार में अंतर आने से आप कौरव बन सकते हैं माने जो जूट के साथ या धर्म के साथ और वहवार कुशन होने से आप या धर्म पारायन होने से आप पांडव बन सकते हैं, तो ये सब बस्तों उसको सच में डराती है, मेरे उपर बिजली गिर जाएगी, पंखा मेरे उपर गिर जाएगा, ये हो जाएगा, आकाश कम पाये मान हो रहा है, भुकम मैं मही मर जाओंगा, भुकम पा गया तो क्या होगा, चिंतन अच्छी बात है, इन सब वि पाप है जीवन में, वो डराता है उसको, क्योंकि वो किसी के बस में नहीं है, और वो दिक रहा है अभी कौरवों को, कि हमारा पाप हमें मृत्यु देगा, वो सब जान रहे हैं कि हमारी 11 अक्षुनी सेना है, पंडवों से, पंडवों की 7 अक्षुनी सेना है, चार फिर भी वो सब डरे हुए हैं तो ये अपने को ध्यान रखना है कि कभी भी जाने अंजाने किस चीज से डरना है पाप से डरना है जीवन में कोई जगन्य पाप ना हो जाए ठीक है गुझाते हुए धृतराष्ट धृतराष्ट के अथार्थ आपके पक्षवाले क्योंकि संजे बता रहे हैं धृतराष्ट के हृदे विदीन कर दिये तो यहाँ पर एक बड़ी चतुराई से राजा धृतराष्ट के मंत्री ने अपनी बाद भी रख दी क्योंकि वो तो उनको दृष्टी हैं उनको वेदव्यास ने आशिरवाद दिया है अब उनके सामने धर्म का दो रहा यह भी है कि उनको इश्वर का भक्ती भी निभानी है अपना धर्म का भी बहन कर रहा है और क्योंकि राजा के वो मंत्री है राजा का सम्मान करना है वो भी धर्म ने भाना है उनको फिर भी वो बड़ी चतुराई से अपनी बात रख लेते हैं धतराष्ट के सामने वो बोल रहे हैं कि ये जो नाद हो रहा है ये आपके पक्ष में जो लोग हैं उनी के इरदे विदिविन कर रहा है उनी के इरदे में एक प्रकार का क्लेश दे रहा है पांड़ों तो बड़े प्रसन्न से दिखाई दे रहे हैं हो भी क्यों ना तो वो युद्ध से पहले ही अपने को पता होता है कि हम जिस विशे के लिए लड़ रहे हैं वो विशे ठीक नहीं है और उस से हमारा आत्म विश्वास दगमगाने लग जाता है तो हमारा बल किस पर निर्भर कर रहा है आप देख रहे हैं हमारा बल हमारी सेना जादा है उस पर निर्भर नहीं कर रहा है हमारा बल हम किस विशे के लिए आए हैं युद्ध करने के लिए उस पर निर्भर कर रहा है कोई जमीन हथिया ना चाता है किसी की उसके लिए युद्ध कर रहा है वो और कोई उनका गुरू का अदेश माता की आग्या वो पालन करने के लिए कर रहा है उनका अपना इसमें कोई वो नहीं है हमने तो भई युद्ध मेस्थिर जो युद्ष्थिर हैं उनका तो पहले ही आग्रे नहीं था भई हस्तिनापूर चला गया उसके बाद उन्होंने खुद से इंदर प्रस्थ की स्थापना कर ली लेकिन अब जब उनको एक-प्रकार से ये मिला कि माता की एक-प्रकार से आग्या है उसमें कुंती जो पांडवों की मा हैं उन्होंने आग्या दी शत्रानी किसलिए फिर एकषत्रियों को जन्म देती है पिर वो समझ गए अब हमें मा की आग्या है युद्ध करना चाहिए तो वो एकदम अलग-लग विश है जो अपने एहिंकार अपने दंब को पूरा करने के लिए अपनी कितनी भी शक्ति लगा दे वो उसको पता है लेकिन उसके हरदे को बात पता है कि मैं गलत हूँ और वही बात उसको युद्ध में हरा देती है और जो हमारी निश्चलता है धर्म के प्रती जो कि कि गैरेंटी और वारेंटी यहां किसको लेनी है जैसे एक टर्म आती है ना गैरेंटी और वारेंटी तो यहां किसी और को नहीं लेनी है गैरेंटी और वारेंटी अपने को लेनी है अगर अपने ने ले ली गैरेंटी और वारेंटी तभी यहां जिद्ध में जीत होगी फिर साहे सामने वाली सेना दोगुनों से भी ज़्यादा क्यों नहों वो आत्मविश्वास बहुत बड़ी चीज है और वो सत्यता पर ही निर्भर करता है अब किसी को हम बोलें कि वही हमने किसी उसका हरन कर लिया किसी स्थ्री का हरन कर लिया अपने पूरी सेना को उसमें लगाया हुआ है माने राम और रावन के युद्ध की बात कर रहे हैं तो युद्धा है उनके मन में जानते हैं न किस विशे के लिए हम आए हैं तो जो आत्मविश्वास बढ़ना चीज जो आत्मा जो सत्यता के कारण आता है विश्वास वो कहां से आने वाला है कि हमारा राजाई जुठा है किसी की पत्नी का हरन करके आया है और अब हमें मोटिवेट कर रहा है कि तुमारे राष्ट की बात है राष्ट की कहां बात है वो तो तेरे शरीर के उसके लिए तुने ऐसा किया है वो मा सीता को तुने हरन किया है वो सब जान रहे हैं बाद इसलिए आत्म विश्वास बन नहीं नहीं रहा है रावन के भाईयों ने भी उनको बोला सब जान रहे हैं लेकिन वो अपने दंब के कारणी अपना विनाश कर रहा वो सही भी है वो कई बार ये विश्वास आता है कि जब सामने वाला इतना समझ रहा है तो वो step back क्यों नहीं ले लेता है अपना जो कदम पीछे क्यों नहीं रख लेता है इतना होने के बाद क्या वो बाद दुरियोदन नहीं समझ रहा था समझ रहा था लेकिन वो वो ऐसा ही प्रकृति बनी इसलिए कि जो उसका एहम है वो इसका सर्वनाश कर देता है अगर अभी एहम दब गया तो फिर तो वो विधर्मी कहा है फिर तो धर्मात्मा हो गया हो मैं जैसे कई बार मन में प्रशना आता है कि ये जो बड़े राक्षश प्रवर्ति के लोग हैं कोई और देश रखने वाले रहे हैं कोई और असुर हैं वो तो बड़े सुन्दर सुन्दर रूप भी धारन कर लेते हैं देवताओं की सरह ही बन जाते हैं तो उसी रूप में क्यों नहीं रहते हैं वो परलब ये उसी पैरलली उसको लेकर चलिए कि भई दुरियोधन है उसको अब समझ में आ रहा है कि गड़बड हो सकती है भगवान हमारे पक्ष में नहीं है समझी रहा है वो देखकर फिर भी क्यों नहीं जुक रहे हैं तो उसी उसमें यहां पर ये बात रखी गई है कि वो रह सकता है लेकिन रहता तो नहीं है ना जो राक्षष जो असुर है वो देवता का रूप धर लेता है लेकिन उसको बोल देवतां धर ले फिर तो देवता यी नहीं बन जाएगा पिर उसको ऑनन्द नहीं आता हो उस रूप में नहीं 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 मेरा गुण मेरा तो दूसरों को परीशान करना ही spirit कर लेए तो शरीर देवतावऔं की तरह कर लेना और वृति में देवतावँ कीots करना तो बहुत defense faz a कि अपनी मनोवृत्ती देवताओं की तरह कर लेना शरीर का क्या है एक दिन करेगा वो दूसरे दिन की पर छोड़ देगा कि ने मेरे से नहीं होता है यह गलत है एसा ही दुरियोधन के साथ वो समझ रहा है उसके बाद भी वो उसी धर्म वृत्ती में नहीं रह सकता है कि उसक इसको आनन्द अधर्म में ही मिल रहा है और वही अधर्म उसके विनाश का कारण बने रहा है तो यह बहुत कुछ देने वाली मा भगवत गीता है जिसके जीवन में कोई सहारा ना हो सारे सहारे यह बोलते हैं जो अनाथ है उसको सनाथ कर देती है श्रीमत भगवत गीता क्योंकि मेरे जीवन में कभी कोई द्वन दाता है यह किसके शब्द मैं बोल रहा हूँ राष्ट पिता महात्मा गांधी बहुते हैं मेरे जीवन में जब कोई द्वन्द आता है तो मैं किस से विचार करूँ मैं अभी धर्म संकट में उल्जावाँ तो मैं मुझसे ज्ञान में जो बड़े हैं या कह सकते हैं मेरा सबसे पहला गुरु कौन सबी का सबसे पहला गुरु कौन मा तो उस द्वन्द से बचने उस धर्म संकट से निकलने के लिए मेरे जीवन में मा का बिचार आता है क्या इसका सलूशन हो सकता है क्या इसका समाधान हो सकता है तो जब तक मा थी उनसे मैं मिल लिया करता था अब मा नहीं है मेरे जीवन में बात वारतालाप नहीं हो सकता उनका ध्यावसान हो गया है तो अब मैं किस से बात करू तो बुलते अब मुझे मेरी मा मिल गई है श्रीमत भगवत गीता वो आपको उस धर्म के दो राहे से निकाल सकती है तिसलिए एक एक शलोक का अर्थ अपने को धारन करना है बोलना नहीं है करना है ये भी एक गंभीर विश्च है हम किसको ज़्यादा माननिता दे रहे हैं जो उसका उपदेशक है या जो उसका पालन करने वाला है हम दूसरे से जो कामना करते हैं कि वो धर्म का पालन करें हम स्वेम भी उतनी ही guarantee warranty से धर्म का पालन करें नहीं तो फिर वही बात हो जाएगी आपके मन में डर उत्पन हो जाएगा क्योंकि guarantee नहीं लिया आपने अपने आपकी आपने दिखावा किया है एक illusion बनाया है भ्रम क्रियेट किया है और वही भ्रम हमारा अंत कर देगा तो आज के लिए दोस्तो इतना ही क्लास आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताईएगा मिलते एंगली क्लास में तब तक के लिए जैश्री भगू पर आशरा जैश्री शुक्राचारिया नमस्कार